सापों को अक्सर complicated जगर या फिर construction site पर देखा जाता है और यह site पर काम करने वाले मज़ूर के लिए काफी खतरनाक होता है कुछ सापों में जहर होता है तो कुछ सापों में जहर नहीं होता है तो फिर बिना जहरिला साप काटने से मौत क्यों हो जाती है क्योंकि बिना जहरिला साप काटने से आदमी सदमे में चला जाता है कि मुझे साप ने काट लिया और उस सदमे में उसकी मौत हो जाती है तो फिर बिना जहरिला साप को कैसे पैचाने अगर साब जहरिला हो या फिर बिना जहरिला आपको डॉक्टर की ट्रेटमिन आदे घंटे से पहले जल से जल लेनी चाहिए जहरिला और बिना जहरिला साब को पैचानने के लिए साब का डंक देखना काफी जरूरी है जहरिला साप का डंक कुछ इस प्रकार का होता है और बिना जहरिला साप का डंक कुछ इस प्रकार का होता है इन दोनों के अंतर को समझना जादा जरूरी है